हेलो एवरीवन, मैं यहाँ बनाने जा रही हूँ चिकन अफ़गानी। इतना टेस्टी हम ये Afghani chicken यहाँ पे बना के रेडी करेंगे, एकदम मलाईदार Afghani chicken बना के तैयार करेंगे। जब आप ये बनाओगे तो आपको खुद को यकीन नहीं होगा कि ये आपने खुद ने बनाया है। इतना टेस्टी, एक रेस्टोरेंट से भी ज़्यादा टेस्टी यहाँ पे खुद से बन के ये रेडी होएगा। इस तरह से आप बनाएंगे। gravy देखिए कितनी शानदार यहाँ पे gravy बन के रेडी हुई है। तो चलिए बनाते हैं chicken afghani, वो भी इतना टेस्टी शानदार तरीके से। तो यहाँ पे मैंने वन के जी चिकन लिया है, इसको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है और मैं इसको डाल दूँगी बड़े बोल में, क्योंकि हम इसको मैग्नेट करके रखेंगे, इसलिए मैं इसको डाल दूँगी बड़े बोल में। तो इस तरह से मैंने सारा चिकन इस बोल में डाल दिया है। इसी के साथ मैं इसमें डाल दूँगी डेढ़ चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। इससे इससे हम पहले कोट करेंगे तो इसका टेस्ट काफ़ी लाजवाब आएगा। इसी के साथ मैं इसमें डाल दूँगी एक नींबू, पूरा नींबू का रस। ये देखिए पूरे नींबू का रस मैंने इसमें ऐड कर दिया है। अब हम इसको मिला के अच्छे से कोट कर देंगे इन दोनों चीज़ों से। ये तो ये देखिए, आप चाहे तो इसको हाथ से भी मिला सकते हैं। इस तरह से मिला के मैं इसको रख दूँगी पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट के लिए। तो ये देखिए मैंने इसको अच्छे से मिला दिया है और मैंने यहाँ पे पंद्रह मिनट इसको रेस्ट के लिए रख दिया। तो यहाँ पे मैंने ये फ्राई अनियन लिए हैं, इसी के साथ मैंने आठ से दस हरी मिर्ची लिए हैं, दो एक बड़ा प्याज लिया है, इसी के साथ थोड़ा सा धनिया और आठ से दस काजू लिए। प्याज आप चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं, इससे क्या होगा, टेस्ट लाजवाब आएगा। इसको हम मिक्सर के जार में डाल के अच्छा सा पेस्ट बना लेंगे। ये देखिए चिकन को पंद्रह मिनट हो चुका है मैग्नेट हुए हुए, तो मैं इसके अंदर डाल देती हूँ दही। यहाँ पे चार बड़े चम्मच मैंने यहाँ पे दही ऐड करी है। इसी के साथ जो पेस्ट हमने बना के रखा था काजू सब पीस के, तो वो मैं इसमें ऐड कर देती हूँ, धनिया वगैरह। तो इसको मैं इसके अंदर ऐड कर दे रही हूँ। इसी में हरी मिर्च का ही जो टेस्ट आएगा काफ़ी ज़्यादा शानदार आएगा। तो चलिए इसी के साथ मैं इसमें फ्रेश मलाई यूज़ कर रही हूँ। आप चाहें यहाँ पे दूध की फ्रेश मलाई भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे अमूल की मलाई का यूज़ किया है, तो मैंने यहाँ पे आधी अमूल की मलाई ऐड कर दी है। इसी के साथ मैं इसमें नमक डाल दूँगी टेस्ट के अकॉर्डिंग, और इसी के साथ मैं डाल दूँगी इसमें आधा चम्मच चाट मसाला, आधा चम्मच मैं यहाँ इसके अंदर डाल दूँगी काली मिर्च का पाउडर, आधा चम्मच मैं इसमें वो कस्तूरी मेथी ऐड कर दूँगी, आधा चम्मच मैं इसमें डाल दूँगी गरम मसाला। इन सबको अच्छे से डाल के और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए काफ़ी अच्छे से हम इसको मिक्स कर लेंगे। इस तरह से चलाते हुए आप चाहे तो हाथ से भी इसको अच्छे से कोट कर दीजिएगा। ये देखिए chicken afghani बनाना है तो इसको मैग्नेट के लिए मैं छोड़ दूंगी पंद्रह से बीस मिनट के लिए। आप चाहे तो इसको इंस्टेंट में बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं चिकन के अंदर इस तरह से थोड़ा सा होल करूँगी, इसी के साथ मैं एक कटोरी रख दूँगी। तो अब हम इसमें लगाएंगे दम। तो दम लगाएंगे तो मैंने यहाँ पे जलता हुआ कोयला रखा है। इसी के साथ मैं इसके अंदर, आप चाहे तो फॉइल पेपर में भी रख सकते हैं, मैं कटोरी में रख रही हूँ। एक चम्मच घी डाल के मैं इसको ढक दूँगी और ये देखिए कितना प्यारा मैजिक हो रहा है। ये इतना प्यारा लगता है मैजिक होते हुए।
और इससे खुशबू इसके अंदर लाजवाब आती है। इस तरह से हम इसको दम पे रखते हैं। तो ये देखिए, ये पंद्रह मिनट मैंने दम पे रखा था, ये पंद्रह मिनट हो चुके हैं। तो मैं इसमें से कटोरी हटा लूँगी। इसकी खुशबू लाजवाब आती है चिकन के अंदर। आप चाहे तो इसको स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन मैं ज़रूर एग्री करूँगी इसको, ये बहुत अच्छी खुशबू देता है। तो ये देखिए मैं इसको अच्छे से मिला लेती हूँ। तो चलिए अब चलते हैं गैस के पास। तो यहाँ पे मैंने एक पैन चढ़ा लिया है, इसके अंदर मैं डाल दूँगी डाल दूँगी इसके अंदर आधी टिक्की अमूल की और इसको मेल्ट होने दूँगी।
मैं
इसी के साथ मैं इसके अंदर डाल दूँगी आधा चम्मच घी। ये बड़ी चम्मच ली है मैंने, ये डाल दूँगी इसके अंदर और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहे तो घी की जगह तेल भी यहाँ पे ले सकते हैं। तो चलिए घी हमारा गर्म हो चुका है, मक्खन और घी। तो मैं इसके अंदर ये पीसेस डाल के इसको अच्छे से सेक लूँगी। इस तरह से इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। ये चार से पाँच मिनट लेगा सेकने में। हाई फ्लेम पे हमें इसको सेकना है जब तक कि इसका पानी जल ना जाए चिकन का। चिकन अपना पानी छोड़ता है। तो चलिए दो से तीन मिनट हो चुके हैं तो मैं इसको पलट लेती हूँ। इस तरह से उलट पुलट करके हम इसको अच्छे से सेक लेंगे। इससे टेस्ट लाजवाब आएगा आपका चिकन अफ़गानी का। इस तरह से हम उलट पलट करके इसको अच्छे से पका लेंगे। हम इसको हाफ़ पका लेंगे पचास परसेंट और इसको इस तरह से बनाने से इसका टेस्ट लाजवाब आता है। आप ये को इस टाइम पे गैस की फ्लेम को बिल्कुल हाई रखना है, हाई फ्लेम पे ही हम इसको पकाएँगे। तो ये देखिए चार से पाँच मिनट हो चुके हैं तो मैं इसको पलट के देख रही हूँ, ये अच्छे से बन के रेडी हो गया। तो मैं दो से तीन मिनट के लिए इसको और पकाऊँगी, दो मिनट के लिए, और फिर मैं इसको निकाल लूँगी। इसी तरह से हम हमारा सारा चिकन सेक लेंगे और फिर इस देख लो मैंने वो निकाल लिया है। इसी तरह से मैंने ये सारा चिकन बना लिया है। तो चलिए इसको भी हम निकाल लेते हैं एक प्लेट के अंदर। ये देखिए काफ़ी अच्छे से सिक चुका है हमारा चिकन। आप चाहे तो इसको ऐसे भी थोड़ा सा ग्रिल करके और सर्व कर सकते हैं। इसका टेस्ट लाजवाब आएगा इस तरह से भी। तो चलिए बन के रेडी हो गया है। तो मैं इस तरह से इसको सेक लूँगी गैस की फ्लेम पे, ग्रिल पे रख के इस तरह से। आपके पास ये नहीं है तो आप डायरेक्ट भी इसकी ग्रेवी में बना के इसको डाल सकते हैं चिकन को। चलिए मैं इसको अच्छे से सेक ले रही हूँ दोनों साइड से। ये देखिए इस तरह से, ये देखिए मैंने अच्छे से सेक लिया है। इस तरह से सेकने से इसका टेस्ट दुगना हो जाता है और ये काफ़ी ज़्यादा टेस्टी बन के रेडी होता है। आप चाहे तो ये स्किप भी कर सकते हैं। तो चलिए ग्रेवी बनाने के लिए मैंने फिर से यहाँ पे बटर डाल दिया है। बटर आधी टिक्की मैंने बटर डाली, इसी के साथ में एक चम्मच घी डालूँगी इसके अंदर। और चलिए अब हम इसकी ग्रेवी बना लेते हैं अच्छे से। तो मैंने यहाँ पे दो लौंग, दो काली मिर्च, दो इलायची ली है। आप खड़ा मसाला अपने हिसाब से डाल सकते हैं, लेकिन इसमें ज़्यादा खड़ा मसाला मैं नहीं डालूँगी। इसी के साथ जो हमने मैग्नेट करके रखा था चिकन, वो ग्रेवी में इसके अंदर डाल दूँगी इस तरह से, और फिर हम इसको अच्छे से पका लेंगे। ये देखिए बिल्कुल आसान रेसिपी यहाँ पे ये बन रही है, लेकिन ये बहुत हार्ड लगती है, बिल्कुल आसान बन के यहाँ पे रेडी हो जाती है।
इस तरह से बनाएँगे तो तो ये देखिए अच्छे से हमारी ग्रेवी बन के रेडी हो रही है। अब जिसमें हमने जो मसाले मैग्नेट करके निकाले उसमें थोड़ा सा पानी डाल के घुमा के उसके अंदर हम डाल देंगे ताकि मसाला जितना भी लगा हुआ सारा इसी ग्रेवी में आ जाएगा। और चलिए इसको भी अच्छे से हम पका लेते हैं। इस तरह से हम ये ग्रेवी पकाएँगे, काफ़ी अच्छी बन के यहाँ पे रेडी होएगी। इसी के साथ जो मसाला हमने जिसको फ्राई करा था चिकन को, वो भी हम इसके अंदर डाल देंगे, इसकी ग्रेवी भी। और ये देखिए काफ़ी अच्छे से हमारी ग्रेवी और टाइट होके बन रही है। तो इस तरह से आप ग्रेवी बनाएँगे तो ये काफ़ी ज़्यादा टेस्टी बन के रेडी होएगी। बिल्कुल आसान तरीके से ही चिकन अफ़गानी यहाँ पे बनाया है मैंने। इसी के साथ मैंने यहाँ पे थोड़ा सा टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाला है। आप ग्रेवी टेस्ट करके देख लीजिएगा, नमक की ज़रूरत है तो ही डालना, वरना मत डालना। इसी के साथ मैंने यहाँ पे ग्रेवी को मेंटेन रखने के लिए आधा गिलास दूध ऐड करा है, पानी इसमें नहीं ऐड करना है। अब जब भी हमारी ग्रेवी यदि टाइट लगे आपको, गाढ़ी लगे तो आप इसके अंदर दूध डाल सकते हैं। तो ये देखिए कितनी अच्छी ग्रेवी यहाँ पे बन के रेडी हो गई। अच्छा सा उबाल आ गया ग्रेवी के अंदर, तो मैं इसके अंदर डाल दूँगी। जो चिकन हमने रोस्ट करके रखा है वो मैं इसमें डाल दूँगी और ये देखिए इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए कितना प्यारा चिकन अफ़गानी यहाँ पे बन के रेडी हो गया। बिल्कुल आसान तरीके से यदि हम मार्केट से लेने जाते हैं तो काफ़ी ज़्यादा महंगा मिलता है, ये हम घर पे बिल्कुल आसान तरीके से बना सकते हैं। इसी के साथ मैंने यहाँ पे मलाई डाली है, फ्रेश क्रीम। आप चाहे तो यहाँ पे स्किप भी कर सकते हैं, दूध की मलाई भी इसके अंदर डायरेक्ट इसके अंदर डाल सकते हैं। तो ये देखिए काफ़ी अच्छा हमारा चिकन अफ़गानी बन के रेडी हो गया है। मैं इसको दो से तीन मिनट के लिए ढक्कन लगा के पकाऊंगी। आप चाहे इसके अंदर हरा धनिया भी ऐड कर सकते हैं। तो ये देखिए दो से तीन मिनट हो चुके हैं और ये चिकन अच्छा सा बन के रेडी हो गया है। ये देखिए बटर अलग से नज़र आ रहा है। इस तरह से चिकन अफ़गानी बनाएंगे तो ये आपके बच्चों को, बड़ों को, सबको हद से ज़्यादा पसंद आने वाला है। आप इसको नान के साथ ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत शानदार यहाँ पे बन के रेडी हुआ है। एकदम restaurant style हमने यहाँ पे बनाया है। ये देखिए रेस्टोरेंट से भी ज़्यादा टेस्टी बन के यहाँ पे ये रेडी हुआ है। ये देखिए कितनी शानदार इसकी ग्रेवी बनी है। जब आप सर्व करोगे तो आपको खुद को यकीन नहीं होगा ये आपने बनाया, इतना टेस्टी यहाँ पे बन के रेडी हुआ है एकदम शानदार तरीके से। तो मैंने यहाँ पे हरे धनिया के पत्ते से इसको सजा दिया है। इसी के साथ मैंने इसमें मेल्टेड बटर ऐड कर दिया है। आप इसको चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन अपन Afghani chicken बना रहे हैं तो इसमें बटर लाजवाब लगता है। तो ये देखिए कितना शानदार हमारा चिकन अफ़गानी बन के रेडी हो गया, बिल्कुल शानदार तरीके से। एकदम आसान रेसिपी है ये, बिल्कुल कोई झंझट नहीं है इसके अंदर। और मेरी वीडियो पसंद आती है तो लाइक शेयर कमेंट्स ज़रूर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे यूट्यूब चैनल को ऐसी ही अच्छी अच्छी वीडियोस देखने के लिए। वॉचिंग ज़रूर कीजिए। Thank you so much.